Hello everyone, good morning to all of you and welcome to GS by Niraj sir. Guys, ये है फिजिक्स का test paper four, test paper four top thirty five plus questions होंगे, इसकी प्रैक्टिस करेंगे, डेली बेसिस पे हो रही है, ठीक है। रेलवे के कई एग्जाम्स लगे हुए हैं, साथ ही साथ SSC का कई एग्जाम्स लगा हुआ है, चाहे वो MTS लेवल का हो या फिर CHSL लेवल का हो या फिर CPOSI का हो या फिर CGL का हो। SSC में साइंस से अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और छः से आठ क्वेश्चंस रहते ही रहते हैं, ठीक है। तो फिजिक्स की हम लोग डेली बेसिस पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, चौथा सेट है, तीन सेट हो चुके हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी रहेगी। अब बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट सेशन पे हम लोग बात करेंगे केमिस्ट्री की। केमिस्ट्री से भी लगभग चार से पाँच सेट हम लोग सॉल्व करेंगे, देन बायोलॉजी की तरफ बढ़ेंगे। ये पैंतीस प्लस क्वेश्चंस हैं, इन्हें सॉल्व करना है। कितने क्वेश्चंस आप सही कर पाते हैं कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एक की अगर बात करते हैं, शुष्क सेल है, चार ऑप्शंस दिए गए हैं, किस टाइप का होता है शुष्क सेल, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राथमिक सेल, ठीक है, B is the right answer. Question number दो, प्रकाश की गति न्यूनतम होती है। क्वेश्चन नंबर दो मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट हुआ क्वेश्चन है। तो प्रकाश की गति न्यूनतम यानी सबसे कम कहाँ पे होती है? कांच से गुजरने पर प्रकाश की कम गति जो है वो न्यूनतम हो जाती है। C is the right answer. Question number तीन की अगर बात करते हैं, तड़ित चालक बनाए जाते हैं, तो तड़ित चालक किस टाइप से बनाए जाते हैं भैया? तो तड़ित चालक बनाए जाते हैं तांबे के, सदैव तांबे के बनाए जाएंगे तड़ित चालक। C is the right answer. Question number चार की बात करते हैं, किस यंत्र का काम डायनेमो के कार्य का उल्टा होता है? तो डायनेमो के कार्य का उल्टा किस यंत्र का कार्य होता है? तो चौथे का राइट आंसर क्या बन रहा है? Generator. D is the right answer. Question number पाँच की अगर बात करें तो चुंबकीय क्षेत्र मापा जाता है, तो चुंबकीय क्षेत्र किस पे मापा जाएगा? तो ये फ्लैक्सोमीटर, फ्लैक्सोमीटर से मापा जाता है चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र पाया जाता है या नहीं, किस क्षेत्र में है या नहीं, तो फ्लैक्सोमीटर से ज्ञात किया जाता है। D is the right answer. Question number छः की बात करते हैं, नति और चुंबकीय भूमध्य रेखा के बीच का कोण। तो नति और चुंबकीय भूमध्य रेखा के बीच का कोण क्या होता है? तो सदैव शून्य डिग्री होगा, जीरो डिग्री। क्वेश्चन नंबर सात की बात करते हैं, उत्तरी चुंबकीय ध्रुव का नाम नमन कोण कितना होता है? उत्तरी चुंबकीय ध्रुव का नमन कोण सदैव कितना होगा? तो नब्बे डिग्री हो जाएगा नमन कोण की अगर बात करते हैं। और जबकि अगर हम लोग बात करते हैं नति और चुंबकीय भूमध्य रेखा के बीच का कोण, तो जीरो डिग्री होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ की बात करते हैं। स्कूटर के आविष्कारक हैं, स्कूटर के आविष्कारक हैं तो ब्राड शाह, सभी को पता होगा ब्राड शाह साहब ने स्कूटर का आविष्कार किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं, कास्मिक किरणों की खोज किसने की थी? तो कास्मिक किरण किसने खोजा है? वेक्टर हेस साहब ने, वेक्टर हेस साहब, Vector Hess, B is the right answer. Question number दस की बात करते हैं, नाभिकीय रिएक्टरों में ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो नाभिकीय रिएक्टरों में ऊर्जा कैसे उत्पन्न की जाती है? तो उसका माध्यम है नियंत्रित विखंडन द्वारा, नियंत्रित विखंडनों द्वारा नाभिकीय रिएक्टरों में ऊर्जाएं उत्पन्न की जाती हैं। C is the right answer. Question number ग्यारह की बात करते हैं, कोबाल्ट सिक्सटीन उत्सर्जित करता है, तो कोबाल्ट सिक्सटीन से सदैव गामा किरणें उत्सर्जित होती हैं, ठीक है, गामा किरणें, C is the right answer. Question number बारह की बात करते हैं, पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो पॉजिट्रॉन को किसने खोजा है? एडरसन साहब ने, Anderson is the right answer. ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं, एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है, तो सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य किसका होगा? तो अमोनियम क्लोरेट का होता है, अमोनियम क्लोरेट का होता है। C is the right answer. Question number चौदह की बात करते हैं, अतिचालक का लक्ष्य है या अतिचालक का लक्षण क्या होता है? तो अतिचालक का लक्षण होता है उच्च परागम्यता। A is the right answer. Question number पंद्रह की बात करते हैं, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाया जाता है, उसे ऊर्ध्वपातन कहते हैं, ऊर्ध्वपातन। ये पीसीएस में कम से कम पांच बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर सोलह की अगर बात करें, क्वेश्चन नंबर सोलह, वैज्ञानिक आर्किमिडीज संबंधित हैं, तो वैज्ञानिक आर्किमिडीज का संबंध किससे है, किस देश से है? तो आर्किमिडीज जी हैं ग्रीस से, Greece, D is the right answer. Question number सत्रह की बात करते हैं, वह यूरेनियम जिसमें निम्न समस्थानिक की संबद्धता है, ऐसा यूरेनियम जिसमें निम्न समस्थानिक की संबद्धता है उसका नाम बताना है, तो यूरेनियम दो सौ पैंतीस, यूरेनियम दो सौ पैंतीस। ब्रह्मांड में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन। नेक्स्ट टाइम पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की, चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच कोण कितना होता है या उसे किस नाम से जानते हैं? तो चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच का कोण कितना होता है? तो वो होता है चुंबकीय दिक्पात, चुंबकीय दिक्पात कहते हैं।
भौगोलिक याम्योत्तर और चुंबकीय याम्योत्तर के बीच के कोण को चुंबकीय दिक्पात कहते हैं। C is the right answer. Question number बीस की बात करते हैं, सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है किस किरण की? बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है, मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है। तो ये गामा किरण की होती है, सबसे ज़्यादा भेदन क्षमता गामा किरण की होती है। C is the right answer. Question number इक्कीस की अगर बात करते हैं, यदि पृथ्वी पर वायुमंडल ना होता तो दिन की अवधि कैसी होती है? यदि पृथ्वी पर वायुमंडल नहीं होगा तो दिन छोटा हो जाएगा, यानी कम हो जाएगा। A is the right answer. Question number बाईस की अगर हम लोग बात करते हैं, यदि किसी दर्पण को थीटा कोण से घुमाया जाए तो परावर्तित कोण का घूर्णन होता है। तो परावर्तित कोण का घूर्णन टू थीटा हो जाएगा। अगर दर्पण को थीटा कोण घुमाया जाएगा तो जो परिवर्तित किरण का घूर्णन होगा वो टू थीटा बनेगा। D is the right answer. Question number तेईस की बात करते हैं, विद्युत धारा का पता लगाने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? तो विद्युत धारा का पता लगाने के लिए अमीटर प्रयोग किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करते हैं, एक एंगस्ट्राम बराबर है, एंगस्ट्राम की वैल्यू कितनी होती है? दस के पावर माइनस दस metre. A is the right answer. Question number पच्चीस की बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक है बैगनी का। B is the right answer. Question number छब्बीस, ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक है। तो ऊष्मा का सबसे बढ़िया चालक क्या होता है? पारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की बात करते हैं, खाना पकाने के बर्तन का होना चाहिए। तो खाना पकाने वाले बर्तन का क्या होता है? उच्च विशिष्टता, ऊष्म तथा निम्न चालकता। उच्च विशिष्ट ऊष्मा और निम्न चालकता होनी चाहिए खाना पकाने वाले बर्तनों की। C is the right answer. Question number अट्ठाईस की बात करते हैं, किसी गैस का आयतन प्रसार गुणांक हमेशा कैसा होता है? तो गैस का आयतन प्रसार गुणांक जो है वो सदैव ऋणात्मक होगा, माइनस में होगा। ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनतीस की बात करते हैं, पृथ्वी का द्रव्यमान कितना होता है? तो पृथ्वी का द्रव्यमान है छः गुणे दस पावर चौबीस किलोग्राम। छः गुणे दस पावर चौबीस किलोग्राम है पृथ्वी का द्रव्यमान। अगर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की, भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल होता है। तो भी भूस्थिर जो उपग्रह है उसका आवर्तकाल टोटल ट्वेंटी फोर आवर होता है, चौबीस घंटे। D is the right answer. Question number इकतीस की बात करते हैं, लिफ्ट की खोज किसने की? तो लिफ्ट को सबसे पहले ओटिस ने खोजा था, ओटिस लिफ्ट को बनाया था ओटिस ने। D is the right answer. Question number बत्तीस बात करते हैं, उड़ते हुए हेलीकॉप्टर में ऊर्जा होती है। तो उड़ते हुए हेलीकॉप्टर में सदैव स्थितिज और गतिज दोनों ऊर्जाएं पाई जाएंगी। C is the right answer. Question number तैंतीस की अगर बात करते हैं, किस ताप पर ध्वनि का वेग 332 मीटर प्रति सेकंड होता है? वह कौन सा टेम्परेचर है जिस पर ध्वनि का वेग 332 मीटर प्रति सेकंड है? तो वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे होगा। ठीक है, A is the right answer. Question number चौंतीस की बात करते हैं। पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाने पर गुरुत्वीय त्वरण यानी जी का मान कैसा रहेगा? तो सदैव घटता जाएगा। A is the right answer. Question number पैंतीस की बात करते हैं। जब बर्फ पिघलती है तो इसका, तो जब बर्फ पिघलेगी तो कैसा प्रतीत कराएगी? आयतन घट जाएगा, यानी आयतन घटता है। B is the right answer. Question number छत्तीस की बात करते हैं। इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई होती है भैया? ऊर्जा की होती है। A is the right answer. Question number सैंतीस की बात करते हैं। दाब बढ़ने पर जल का क्वाथनांक, तो दाब बढ़ने पर जल का क्वाथनांक जो है वो बढ़ जाता है। A is the right answer. Question number अड़तीस की बात करते हैं। वेंचुरी मीटर से ज्ञात करते हैं, तो वेंचुरी मीटर से सदैव जल के प्रवाह की दर ज्ञात की जाती है, जल के प्रवाह की दर। D is the right answer. Question number उनतालीस की बात करते हैं। एक लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर जा रही है तो उसमें स्थित व्यक्ति का भार क्या होगा? ऊपर जाए या नीचे जाए, व्यक्ति का भार कैसा रहेगा? तो अपरिवर्तित रहेगा। ठीक है, ऊपर जा रही है या नीचे जा रही है, अगर एक समान वेग है तो व्यक्ति का भार अपरिवर्तित रहेगा। अगर वेलोसिटी चेंज हो रही है यानी वेग चेंज हो रहा है तो घटा और बढ़ा दोनों टाइप का प्रतीत होगा अकॉर्डिंग टू कंडीशन। तो ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। अगर चैनल के साथ पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे और आप चैनल का भरपूर लाभ ले सकें। अगर इस वाले सेशन की पीडीएफ फाइल चाहिए तो पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। ठीक है, उसे आप फॉलो करें और फ्री ऑफ कॉस्ट किसी भी ऑनलाइन एंट्रेंस की पीडीएफ फाइल डाउनलोड करें। आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।